रादे रादे भक्तो आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे आपका स्वागत है श्री माध्वी जी के सेवा में आज मैं आपको बताऊंगी एकाशी वर्थ के लाब पर उससे पहले आज एकाशी का वर्थ ना रखें ना वर्थ है पूरे वरिंदावन में कल एकाशी मिनाई जाएगी और कल ही एकाशी का वर्थ होगा तो 10 अक्टूबर को 2023 कल इंदरा एकाशी का वर्थ है तो चलो मैं आज आपको बताती हूँ एकाशी वर्थ के लाब जो पुन्ने सूरे ग्रहन के दान से होता है उससे कई गुना अधिक पुन्ने एकाशी के वर्थ से होता है जो पुन्ने गोदान सूरे दान यानि के सोना दान अश्वमेग यक से होता है उससे अधिक पुन्ने एकाशी के वर्थ से होता है एकाशी करने वालों के पित्र नीच योनी से मुक्त होते हैं और अपने परिवार वालों पर परसंता बरसाते हैं इसलिए यह वर्ट करने वालों के घर में सुक शान्ती रहती है धन धाने पुतरादी की व्रद्धी होती है कीर्थी वर्टिय जिसे जीवन रस में बनता है परमात्मा की परसंता प्राप्त होती है पूरुकाल में राजा नहूश, अंबरीश, राजा गांधी, आदी जीनों ने भी एकाशी का वर्थ किया, उन्हें इस प्रत्वी का समस्त एश्वरे प्राप्त हुआ भवान सिर्जी ने नारस से का है, एकाशी का वर्थ करने से मनुश्य साथ जन्मों के पाप नस्ट हो जाते हैं, इसमें कोई संदेर नहीं है एकाशी के दिन किये हुए वर्थ, गोदान आदी का अनत गुना पुन्ने प्राप्त होता है इसमें सावधानिया क्या है, महीने में 15 दिन में एकाशी आती है एकाशी का वर्थ पाप और रोगों को स्वाहा कर देता है, लेकिन वर्थ, बालक और बिमार व्यक्ती एकाशी का वर्थ ना रख सके तो उन्हें चावल का त्याग करना चाहिए एकाशी के दिन जो चावल खाता है तो धार्मिक गरंथ से एक एक चावल एक एक किरा खाने का पाप लगता है अब कुछ लोगों का मानना ये है कि श्राद की एकाशी नहीं करने चाहिए नहीं ये वाली एकाशी का वर्थ आप जरूर करें जो लोग ये वर्थ करते हैं क्योंकि उनके जो पितर हैं उनको मुक्ती मिलेगे इनके पाप नस्ट हो जाएंगे इस एकाशी के वर्थ से इसलिए जो इस ब्रह्मे हैं कि ये एकाशी का वर्थ शाद में नहीं किया जाता तो ये वर्थ जरूर करें शादों में भी करें इसका बहुत ज़्यादा गुना फल मिलता है भगतो अगर एकाशी के वर्थ को लेकर आज की जानकारी आपको अच्छी लगे तो कोमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखें और मेरे चैनल को स्पोर्ट करने के लिए लाइक, शेर, सब्सक्राइब करें राधा रानी सब पर अपनी किर्पा बसाए बोलो जैश्री राधे